नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण राधे राधे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेगे कि महिलाओं की किन गलतियों की वजह से घर बरबाद हो जाता है। इसी के साथ हम जानेगे कि कौन सा वो एक काम है जो अगर आपके घर की महिला भी करती है तो आपको माला माल होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। ऐसे में पती जल्द ही अमीर हो जाता है। साथ ही दोस्तों हम आपको बताएंगे ऐसे कौन से कार्य हैं जो महिलाओं को पीरिड जिससे कि आप उसके दौरान भी खाना बना सकते हैं, वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखें, हर हर महादेव राधे राधे तो दोस्तों चलते हैं और सुनते हैं गुरू जी से, कि वो क्या कहते हैं इसके बारे में? दोस्तों, औरतों के ऐसे ढंगपती को रातों रात करोरपती से रोरपती बना देते हैं। आपके घर, प्राचीन काल से ही घर की बहु बेटियों को लक्ष्मी का रूप माना गया है। ऐसी मान्यता है कि एक स्त्री घर को स्वर्ग या नर्ग बना सकती है। हमारे शास्त्रों में बहु बेटियों की कुछ ऐसी गलतियों के बारे में बताया गया है, जिनकी वजह से ही खुशाल परिवार भी नर्क के समान हो जाता है. घर में दरिदरता आती है, तो आये जानते हैं कौन सी है, वो गलतिया जिनके कारण खुशाल व करोरपती घर भी भिखारी बन जाते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि विडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, दोस्तों नमबर एक पाव हिलाना जिन्स घर की औरते खाना खाते समय पाव हिलाती रहती है, वो घर कभी भी बरबाद हो सकता है, महा लक्षमी रुष्ट हो जाती ह परिवार में तनाव आता है, किसी बड़े मुखिया की नौकरी छूट सकती है, दोस्तों नमबर दो जिन्स घर की महिला जाडू को पैर से लगाती है, या पैर से ठोकर मारती है, या जानवर को मारती है, वहा कभी भी लक्षमी का वास नहीं हो सकता, ऐसे घर में हर वक्त ब खोड़कर अगर कोई महिला सोजाती है, तो ऐसे घर में लक्षमी कभी भी नहीं आती, ये गरीबी और दुखों का बहुत बड़ा कारण है, इसलिए रात को चूले पर जूटे बरतन ना रखे, बरतन को तुरंत धो डाले क्योंकि बरतन भी शराब देते हैं, दोस्तों नम आपके घर में ऐसा होता है, तो इसे तुरंत रोक दे, वरना ये विनाशकारी आदत आपके घर को लेडुबेगी क्योंकि महालक्षमी का आगमन ऐसे घरों में नहीं होता, दोस्तों नमबर पांच, अगर आपके घर की महिला घर की दहलीज पर बैठ कर भोजन करती है, तो इससे घर में बरबादी आती है, हिंदू शास्त्रों में इसे बेहद ही अशुभ माना जाता है, दोस्तों नमबर छे जिनस घर की महिला रात या शाम को जाडू लगाती है, तो उस घर में दरिद्रता आती है, इसलिए इस आदत को छोड़ दें, खास कर ब्रहस्पतिवार क दिन पोछा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ब्रहस्पति जब कमजोर पड़ता है, तो घर में बिनाशकारी गरीबी आती है, दोस्तों नमबर साथ, अगर किसी घर की महिलाओं को देर रात तक सोने की आदत है, तो वो घर और परिवार के लिए अशुभ हो सकता है, देर र आठ महिलाओं का गाली देना या तेज आवाज में बोलना पूरे घर को परिवार को श्राप लगता है, ऐसी महिला जहां भी होती है, महालक्षमी इनसे कोसों दूर रहती है, दोस्तों नमबर 9 जिन्स घर की महिला सुभा उठकर अपने घर का आंगन साफ नहीं करती, ऐसे धर में देवी लक्षमी कभी भी नहीं आती, घर की महिलाओं को सुभा उठने के बाद आंगन में पानी छिड़कना चाहिए और साफ सफाई कर लेनी चाहिए और तुरंत पूजा पाठ कर लेना चाहिए, और सच मायने में महालक्षमी ऐसे ही घरों में वास करती है, दोस्त भी उल्टे पाव चली जाती है, क्योंकि जीस घर में स्त्री की पायल खनकती है, वहाँ पर देवी लक्षमी का वास स्थाई रूप से होता है, भोजन को जूठा नहीं करना चाहिए, कुछ महिलाओं की आदत होती है कि खाना बनाते समय वो नमक देखने के लिए भोजन को चकती है, तो ये गलती आपको नहीं करनी चाहिए, क्योंकि खाने का कुछ भाग आपको भगवान को भोग के रूप में लगाना चाहिए, ऐसे में जूठा भोजन कभी भी भगवान के आगे भोग नहीं लगाया जाता, दोस्तों आपको यह नहीं मालूम होगा, कि औरत के ऐसे सोने पर सबसे जल्दी घर में अमीरी आती है, जब औरत रात के समय ऐसे सोती हैं, यकीन मानिये ये भी है, मैं नहीं बता रही हूँ ये शास्त्र कहते हैं, वो घर करोडपती कभी भी बन सकता है, ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि महिलाओं की कैसे सोने पर सबसे जल्दी काम्याबी मिलती है, महिला जब ऐसे सोती है, तो यकीन मानिये आपको अमीर होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा, यही वो कार्य हैं, जो अगर आपके घर की महिलाओं करती है, तो आप जल्द ही माला माल हो सकते हैं, तो आईए जानते हैं, दोस्तों नंबर एक शा महिला जागती है, तो इसका मतलब है क्या, आपके घर में परेशानिया आ सकती है, इसलिए किसी भी महिला को बेवज़ देर रात तक नहीं जागना चाहिए, ऐसा करने से दोश लगता है, इसलिए जल्दी सोकर सुबह जल्दी उठना चाहिए, दोस्तों नंबर दो धर्म श जागती है, जो महिला हमेशा सारा समय सोने में ही बिताती है, तो सभी देवी देवता भी क्रोधित हो जाते हैं, इसलिए सीमित मात्रा में ही सोना चाहिए, ज्यादा सोना धन की हानी और बीमारियों को नियोता देने के बराबर है, दोस्तों नंबर तीन, जब आप रात में सोने के लिए बिस्तर पर जाए तो नकारात्मक उर्जा से भरी बातों का जिक्र बिलकुल भी ना करें। ऐसा करने से नकारात्मक उर्जा आकरशित होती है और आपके सपने में आकर या आप पर हावी हो सकती है। सोते समय मन में अच्छे विचारों को लेकर ही सोना चाहिए। इससे हमें काम्याबी मिलती है। दोस्तों नंबर चार मंगलवार और शनिवार और ब्रिहस पतिवार के दिन जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी उठने की कोशिश करें वरना ये समय आपका विनाश कर सकता है। शास्त्रों में सपष्ट बताया गया है कि इन दिनों में देर से उठने वाले व्यक्तिपर्क नहीं सारे दोस्त लगते हैं जो उसे बरबाद कर सकते हैं। इसलिए इन दिनों में आपको जरूर जल्द उठना चाहिए। दोस्तों जब कोई महिला पूर्व या दक्षिन द उनों को ही सोना चाहिए। दोस्तों महावारी के दौरान यानि पीरियर्ड्स के दौरान महिलाओं को कुछ काम नहीं करने चाहिए वरना ऐसे घरों से देवी देवताओं का जाना तय हैं। ऐसे घर में भयंकर गरीबी और दरिदरता अपना आवास बना लेती हैं। इसके दौरान इन कामों को करने से पाप लगता है। महिलाओं और युवतियों इससे बचने का प्रयास तो करती हैं लेकिन फिर भी कई बार उन्हें यह काम करने पड़ जाती हैं। खासकर आज कल के समय में ये नहीं हो पाता क्योंकि पहले जॉइंट फैमिली होती थी। ऐसे में ये नियम संभव था। पर अब जब नुकलेयर फैमिली हो गई है, सब अलग-अलग रहते हैं तो घर में एक ही महिला हो और वो भी किचन में काम ना कर पाए तो इस समय में पूरे परिवार को कष्ट उठाने पड़ते हैं। पूरा परिवार परेशान हो जाता है तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं? ऐसे में आप खाना बना सकते हैं, लेकिन कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होगा। सबसे पहली बात तो यह है कि ऐसे में आप नहा कर ही रसोई घर में प्रवेश करें। बिना शुद्धी क्या प्रवेश ना करें? हाईजीन के नजर ये कि वो खाना उस समय बनाए जी समय उन्हें पेन यानी दर्द ना हो रहा हो। ये पीछे आप खाना बना ले तो इससे दोश से बचा जा सकता है, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? हमें कमेंट में जरूर बताएं. इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सबस्क्राइब करना ना भूलें. और हाँ इस वीड बोक्स में जरूर लिखें और आपके पास कोई भी सवाल नहीं तो यश लिखें क्योंकि यश लिखने से विडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है धन्यवार